Hello everyone, welcome back to our channel Step Up Educator. Last lecture में हमने कवर किया था फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया था, जिसमें हमने लास्ट जो लेक्चर था उसमें हमने फेसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस को कवर किया था। तो आज हम नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे HETEROTROPHIC NUTRITION के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि HETEROTROPHIC NUTRITION क्या होता है। HETEROTROPHIC NUTRITION, the mode of nutrition in which an organism take food from another organism is called HETEROTROPHIC NUTRITION. अब HETEROTROPHIC NUTRITION क्या होता है? जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करता है फॉर देयर फूड। खाने के लिए वो दूसरे इंसान, दूसरे प्लांट्स पे, एनिमल्स पे, किसी भी चीज़ पे वो क्या करता है, डिपेंड करता है, उसको हम HETEROTROPHIC NUTRITION कहते हैं। जैसे ह्यूमंस आ गए, एनिमल्स आ गए। As heterotrophs depend on other organism for their food, they are called consumers. जब हमने ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन की बात की थी, उसमें हमने बोला था कि प्लांट्स जो हैं वो अपना फूड जो है खुद प्रिपेयर करते हैं और उनको प्रोड्यूसर्स कहा जाता है। कहते हैं कि जैसे कि हेटेरोट्रॉप्स जो हैं वो दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं फूड के लिए, इस वजह से इनको क्या कहा जाता है, consumers. All animals can be divided into three main groups on the basis of their food habit. कहते हैं कि जितने भी और एनिमल्स हैं उनको थ्री मेन ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, किसके बेसिस पे, कि उनके खाने की हैबिट क्या है, कि वो क्या खाते हैं। सबसे पहला है हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स वो एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ प्लांट्स को ईट करते हैं, जैसे काउ हो गई, गोट हो गई। Carnivores, they feed on flesh of other animals. अब जो कार्निवोर्स होते हैं ये वो ऑर्गेनिजम्स, वो एनिमल्स हैं जो दूसरों के फ्लेश को ईट करते हैं, जैसे लाइन है, वल्चर है, ये प्लांट्स नहीं ईट करते, ये फ्लेश ही ईट करते हैं अदर ऑर्गेनिज्म के। अब ऑमनीवोर, ऑमनीवोर्स वो ऑर्गेनिजम्स हैं, वो एनिमल्स हैं जो प्लांट्स को भी फीड करते हैं और एनिमल्स को भी, मतलब जो कम्बिनेशन है हर्बीवोर्स और कार्निवोर्स का, उसको हम ऑमनीवोर्स कहते हैं। जैसे अगर आप ह्यूमंस की बात करो तो ह्यूमंस जो हैं वो क्या है, ऑमनीवोर्स हैं। कभी-कभी आपको एक डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकते हैं, क्योंकि कुछ भी कोई भी आ सकता है, क्योंकि हमारे लिए तो हर चीज़ ही इम्पॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि जो वल्चर है ये किसकी एग्जाम्पल है, तो ये कार्निवोर्स की एग्जाम्पल है। ह्यूमंस की बात करें तो ये किसकी एग्जाम्पल है, ये ऑमनीवोर्स की एग्जाम्पल है। नेक्स्ट, अब जब हमने फ्लो चार्ट देखा था कि जो हमारी न्यूट्रिशन, मोड ऑफ न्यूट्रिशन में, उसमें मैंने आपको बताया था मोड ऑफ न्यूट्रिशन में हेटेरोट्रॉपिक और ऑटोट्रॉपिक के बारे में कि जो ऑटोट्रॉपिक हैं वो दो टाइप्स के हैं, जैसे फोटो ऑटोट्रॉप्स और कीमो ऑटोट्रॉप्स, जो हमने कवर कर दिया है टॉपिक। हेटेरोट्रॉपिक में भी मैंने आपको बताया था parasitic, symbiotic, saprophytic, insectivorous, holozoic, कि ये भी फर्दर जो है ये क्या है, डिवाइडेड है। सबसे पहला जो है पैरासिटिक। पैरासिटिक क्या होता है? ये वो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी के ऊपर रहता है। अब जिस मान लो अब हमारे कुछ बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारी बॉडी पे भी सर्वाइव करती हैं, जैसे लाइस की बात करें, जैसे सिर पे जो जुएँ पड़ती हैं उनकी बात करें, तो वो जो जूँ है वो हमारी बॉडी के ऊपर क्या कर रही है, रह रही है, और उसके लिए हम क्या हैं, होस्ट हैं। जो जिस कोई भी पैरासाइट जिस बॉडी के ऊपर रह रहा है तो वो एक्ट करता है एज अ होस्ट। इसमें एग्जाम्पल लाइस, मॉस्किटो, कस्कटा। अब कस्कटा की बात करें, आपने देखा होगा बहुत सारे जगह पे ये प्लांट है, इसके ऊपर ये जो येलो कलर का आप देख रहे हो इसको कस्कटा बोलते हैं। क्या कहते हैं? कस्कटा। ये भी क्या है, दूसरे प्लांट की बॉडी के ऊपर, मतलब प्लांट के ऊपर रह रहा है, तो इसको बोलेंगे हम पैरासिटिक। इसके लिए ये जो प्लांट है, ये जो ट्री है, ये क्या है, होस्ट है। Next is saprophytic. The mode of nutrition in which organism feed on dead and decaying matter. Saprophytic nutrition वो न्यूट्रिशन होती है जिसमें जो ऑर्गेनिज्म है वो किसको फीड कर रहा है, डेड और डिकेइंग मैटर, उन चीज़ों पे जो डेड हो चुकी हैं, जो ख़त्म है, उन पे फीड कर रहा है। अब जैसे आप देखो ये ब्रेड था, ये ख़राब हो गया है, इसके ऊपर ये जो आप कल, अलग सा कलर देख रहे हो इसको बोलते हैं मोल्ड। क्या बोलते हैं? मोल्ड। और ये, ये क्या चीज़ है, ये सेप्रोफिटिक हो गया कि मतलब ये सेप्रोफाइट्स हैं क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, डेड मैटर को फीड कर रहे हैं। Next is symbiotic mode of nutrition in which two different individual associate with each other to fulfil the requirement of food. अब क्या है कि जो सिम्बायोटिक है, सिम्बायोटिक का मतलब होता है कि दो ऑर्गेनिज्म अलग-अलग स्पीशीज से हों, चाहे वो इकट्ठे रहें। क्यों? ताकि उन दोनों का क्या हो सके, म्यूचुअल बेनिफिट हो सके, दोनों को फ़ायदा मिल सके। अब हम इसमें एग्जाम्पल की बात करें, सॉरी, देखो ये लाइकन्स, लाइकन्स क्या होते हैं मैं आपको बताती हूँ। इसमें लाइकन्स बेसिकली क्या होते हैं, एल्गी और फंजाई का कॉम्बिनेशन। अब फंजाई जो है वो एल्गी को क्या दे रहा है, वाटर, और एल्गी इन रिटर्न फंजाई को क्या दे रही है, फूड। मतलब ये दोनों म्यूचुअली अंडरस्टैंड कर रहे हैं एक दूसरे को, म्यूचुअल रिलेशनशिप है इन दोनों का। तो ये जो दोनों चीज़ें हैं ये क्या है, इस सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन से ये फीड कर रहे हैं। नेक्स्ट इज इंसेक्टिवोरस। इंसेक्टिवोरस वो न्यूट्रिशन है जिसमें, अ, जो ऑर्गेनिजम्स है वो इंसेक्ट्स फीड करते हैं, जैसे पिक्चर प्लांट हो गया, वीनस फ्लाई ट्रैप। आपने पिक्चर प्लांट देखा होगा, वो प्लांट ऐसा होता है कि उसके ऊपर एक लिड होती है। अब मुझे ये वो पिक्चर एक्चुअली ऐड करने नहीं हुई है, सॉरी फॉर डैट। वो एक ऐसा होता है कि उसमें ना एक लिड होता है, तो इंसेक्ट जो है जैसे ही उस पिक्चर के अंदर एंटर करेगा तो वो लिड जो है वो क्लोज हो जाता है, तो वो पिक्चर जो है वो इस इंसेक्ट को क्या कर लेता है, ट्रैप कर लेता है। Next is holozoic nutrition. Holozoic nutrition ही आपका सबसे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है। होलोजोइक का मतलब होता है the mode of nutrition that involves the ingestion of solid और liquid organic material, digestion, absorption and assimilation of it to utilise it. It takes complex substance and converting them into simpler terms. इसका कहने का यही मतलब है होलोजोइक न्यूट्रिशन में, मतलब जो होल प्रोसेस, जैसे ह्यूमन बींग्स के अंदर जो डाइजेशन होती है, पहले हम इनटेक करते हैं, फिर वो हमारी बॉडी में डाइजेस्ट भी हो रहा है, एब्जॉर्ब भी हो रही है, उसकी एसिमिलेशन भी हो रही है, क्योंकि ब्लड के साथ जाके वो कंबाइन भी कर रहा है, हमें एनर्जी भी मिल रही है, एक्स्ट्रा जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो रिमूव भी हो रहा है। ये जो सारा प्रोसेस है, ये जो न्यूट्रिशन का प्रोसेस है, इसको कहा जाता है होलोजोइक न्यूट्रिशन। अब हम होलोजोइक न्यूट्रिशन में ही हम डाइजेशन का टॉपिक भी कवर करेंगे। इसमें हमने मेन यही करना है कि, अ, जो डाइजेशन है वो कैसे होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या-क्या पार्ट्स आते हैं, किस पार्ट का क्या फंक्शन है, ये सब चीज़ें हम देखेंगे। अब डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आप बात करो, देखो ये माउथ, यहाँ से खाना एंटर हुआ, ईसोफेगस से गया, देन वो स्टोमक में एंटर हुआ, स्टोमक से वो स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर कर रहा है, लार्ज इंटेस्टाइन में, देन फाइनली एनस में। अब ये इसके कुछ मेन मेन पार्ट्स हैं जो मैं बता रही हूँ आपको कि जैसे खाना फूड माउथ से एंटर हुआ तो वो हमारे ईसोफेगस से पास होकर कहाँ चला गया, स्टोमक में चला गया। प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो रहा है कहाँ से, माउथ से। माउथ जो है इसके पास हमारे दो पार्ट्स आते हैं। अगर हम मुंह खोलेंगे हमें दो ही चीज़ें दिखाई देती हैं, हमें दो ही चीज़ें दिखाई देती हैं। एक दिखाई देते हैं हमें टीथ और सेकंड जो हमें दिखता है वो होता है टंग।
Mouth composed of teeth and tongue. Mouth has salivary gland which secrete saliva. अब आपको पता है कि जब भी हमें कुछ खाने का मन होता है हम बोलते हैं ओ मेरे मुंह से तो पानी आ गया। वो पानी नहीं होता है, वो सलाइवा होता है, क्योंकि हमारे मुंह के अंदर सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जो उस सलाइवा को रिलीज़ करते हैं। जो हमें, हम बोलते हैं ना हमें पानी आ रहा है मुंह से, वो पानी नहीं होता, वो क्या होता है, हमारा सलाइवा होता है। Saliva break down the starch into sugar. अब सलाइवा का काम क्या है, उस मुंह के अंदर क्या काम है, वो स्टार्च जो हम खा रहे हैं उसको कन्वर्ट करता है शुगर में। आपसे मैं क्वेश्चन बता देती हूँ कि जो स्टार्च की डाइजेशन है वो सिर्फ माउथ में ही होती है। अगर आप स्टोमक में जाओ, स्मॉल इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में, किसी भी पार्ट में बॉडी के स्टार्च की डाइजेशन नहीं होती है। कहाँ पे होती है वो? हमारे मुंह में ही स्टार्ट हो जाती है और मुंह में ही ख़त्म होती है, क्योंकि मुंह से ही वो शुगर के फॉर्म में वो कन्वर्ट हो जाता है। Tongue mix the food with saliva, taste the food. Tongue, tongue का काम क्या है? अब हमारे पास मान लो कोई पर्सन है जिसमें टंग नहीं है, प्रेजेंट नहीं है, तो क्या उसका खाना मिक्स हो रहा है सलाइवा के साथ? नहीं, क्योंकि उसमें मिक्सिंग नहीं हो रही है। टंग ही तो हमारी हेल्प करती है खाने को मिक्स करने में। अब जो टीथ है, टीथ का काम मिक्स करना नहीं है, टीथ का काम सिर्फ चू करना है, ग्राइंड करना है खाने को, जो हमने खाया है, इंटेक किया है, उसको सिर्फ चू और ग्राइंड करने का काम जो है वो टीथ का है, मिक्स करने का काम टीथ का नहीं है। Teeth helps in chewing और grinding of food. The process of chewing is called mastication. ये जो प्रोसेस होता है चू करने का, इसको कहा जाता है मैस्टिकेशन। ये हमारा टीथ की डायग्राम है। इसमें आप ये जो फर्स्ट के फ्रंट फोर टीथ दिखाई दे रहे हैं इस कलर में, इनको कहा जाता है इंसीजर। क्या कहा जाता है? इंसीजर। जो इंसीजर होते हैं ये फोर दिखाई दे रहे हैं, बट ये अपर जा और लोअर जा, आपको पता है कि टू जाज होते हैं हमारे माउथ में, एक अपर जा होता है, एक लोअर जा होता है। फोर इंसीजर जो हैं वो हमारे अपर जा में होते हैं, फोर इंसीजर जो है हमारे लोअर जा में होते हैं। इसका मतलब है टोटल इंसीजर कितने हुए? एट। कितने हुए? एट। और इन्हीं इंसीजर्स को क्या कहा जाता है? कटिंग एंड बाइटिंग टीथ, क्योंकि ये कट जो खाना हम ले रहे हैं, खा रहे हैं, उसकी कटिंग में कौन हेल्प करता है? इंसीजर। क्या हेल्प करता है? इंसीजर। अब ये जो आप स्काई ब्लू कलर का देख रहे हो टीथ, एक इस साइड है एक इस साइड, इसको कहते हैं हम कैनाइन। कैनाइन जो है ये आपको दो ही दिखाई दे रहे हैं, ये लोअर जाके हैं, दो अपर जाके होंगे, तो टोटल कैनाइंस कितने हो गए? फोर हो गए।
नेक्स्ट ये ऑरेंज कलर के आप दो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, दो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, मतलब फोर जो हैं ये लोअर जा में, फोर जो होंगे वो किस जा में होंगे, अपर जा में। तो प्री मोल इसको कहते हैं हम प्री मोलर। तो प्री मोलर का नंबर कितना है, एट। कितना है, एट। और प्री मोलर को कहा जाता है chewing and grinding teeth. Chew करने में और ग्राइंड करने में जो टीथ हेल्प करते हैं उनको कहा जाता है प्री मोलर्स एंड मोलर्स। और इंसीजर को कहा जाता है cutting and biting teeth. Canines को कहा जाता है पायर्सिंग एंड टीयरिंग टीथ। ठीक है, अब ये जो लास्ट के थ्री यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको, थ्री यहाँ दिखाई दे रहे हैं, थ्री आपको ऊपर, सिक्स, थ्री और थ्री सिक्स हो गए, सिक्स आपको अपर जा में दिखाई देंगे, तो टोटल मोलर टीथ कितने हो गए, ट्वेल्व आ गए। ठीक है, इसमें क्या हुआ, eight incisor, four canine, eight premolar and twelve molar. ठीक है, टोटल कितने टीथ्स हो गए, thirty two. Twelve plus eight twenty, twenty plus four twenty four, twenty four plus eight thirty two. Total teeths कितने हो गए हमारे, थर्टी टू। आपसे ये पूछा जा सकता है इंसीजर कितने होते हैं, कैनाइंस कितने होते हैं, प्रीमोलर्स का नंबर क्या है और मोलर्स का नंबर क्या है। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। ये देखो मैंने लिखा भी है, इंसीजर का नंबर जो है एट है, जिसको हम कटिंग एंड बाइटिंग टीथ कहते हैं। Canine piercing and tearing teeth number four, premolars का जो नंबर है वो एट है, च्यूइंग एंड ग्राइंडिंग टीथ, और मोलर्स का नंबर ट्वेल्व है, च्यूइंग एंड ग्राइंडिंग टीथ। अब खाना जैसे ही हमारे मुंह से एंटर हुआ, ये इसोफेगस से पास होगा। Swallowed food passes through food pipe by peristaltic movement. कहते हैं कि इसोफेगस से खाना मुंह से जैसे ही हमने स्वेलो किया, अंदर की तरफ इसको निगल रहे हैं, तो इसोफेगस से वो पास होगा। Food is prevented from going into wind pipe by a small flap like structure called epiglottis. Epiglottis का कंसेप्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको डायग्राम के थ्रू बताती हूँ। Every time we swallow the epiglottis closes the wind pipe. आपको पता है क्या होता है, जब हम खाना नहीं खाया होता, हम कुछ खा नहीं रहे हैं, तो हमारा एपिग्लॉटिस क्या होता है, ओपन होता है। और जैसे हमने मुंह में कुछ डाला खाने के लिए तो हमारा एपिग्लॉटिस क्लोज हो जाता है। क्यों? ताकि जो खाना है वो हमारी विंड पाइप में नहीं जाए, वो हमारी फूड पाइप से ही पास हो, विंड पाइप में वो एंटर ना करे। अब देखो ये खाना खा, इसने कुछ भी नहीं खाया, तो इनका ये जो एपिग्लॉटिस का पार्ट है ये क्या है, ओपन है। बट जब यहाँ पे कुछ फूड एंटर हो रहा है, ईसोफेगस से कोई चीज़ पास हो रही है, तो एपिग्लॉटिस जो है वो क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है, बंद हो जाता है। ठीक है, अब यही है, देखो इसमें ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि एपिग्लॉटिस जो है ये क्लोज क्यों किया जाता है। जब भी हम कोई चीज़ स्वेलो करेंगे तो हमारा एपिग्लॉटिस जो है वो क्लोज हो जाता है।
ठीक है, अब नेक्स्ट जो है वो है स्टोमक। कि स्टोमक क्या होता है? Thick walled bag shape flattened J widest part of the alimentary canal present on left side of the abdomen. खाना इसोफेगस से आया तो ये जो पार्ट है, ये पार्ट जे शेप्ड पार्ट, इसी को क्या कहा जाता है? स्टोमक। और ये हमारे किस साइड में प्रेजेंट होता है? एब्डोमेन के लेफ्ट साइड में। The inner lining of the stomach, अब ये जो स्टोमक है इसके अंदर लाइनिंग है वो सिक्रीट करती है अलग अलग चीज़ों को। सबसे पहले जो सिक्रीशन है स्टोमेटा के इनर लाइनिंग की वो है म्यूकस। म्यूकस क्या करता है, जो स्टोमक की लाइन वॉल है उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। एच सी एल, अब जो स्टोमक है, अब हम कभी बोलते हैं हमें ना गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो गई है। गैस्ट्रिक का मतलब ही है कोई भी problem that is related to your stomach. कोई भी हमारे स्टोमक के साथ रिलेट करने वाली कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो उसके साथ टर्म जो यूज़ की जाती है वो होती है गैस्ट्रिक। सॉरी, देखो क्या होता है कि म्यूकस क्या करता है, स्टोमक की लाइनिंग जो है उसको प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट है एच सी एल, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी कहते हैं। क्या होता है कि कोई भी खाना, मान लो कोई फूड है वो एंटर कर गया हमारी बॉडी में, पर उसके साथ बहुत सारे क्या थे, मतलब आप मान लो कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी कि जो बैक्टीरिया थे उसमें, बैक्टीरिया थे। अब ये एच सी एल जो है ये स्टोमक रिलीज़ करेगा, क्यों? ताकि ये उस बैक्टीरिया जो फूड के साथ एंटर कर गया है उसको ये क्या कर दे, मार दे, किल कर दे। जब ये उस फूड के बैक्टीरिया को किल करेगा और ताकि मेक्स the, और ये क्या करेगा, स्टोमक को एसिडिक बना देगा। क्योंकि देखो अगर एच सी एल बैक्टीरिया को किल करने के लिए रिलीज तो हो रहा है, तो वो स्टोमक को भी क्या बना रहा है, क्योंकि जो एच सी एल है इसका एसिडिक नेचर है, तो वो एच सी एल जो है वो क्या कर रहा है, उसको स्टोमक को क्या बना रहा है, एसिडिक बना रहा है, जिसकी वजह से हमें क्या प्रॉब्लम हो जाती है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, हम बोलते हैं गैस बन गई है। तो गैस कैसे बन गई है, क्योंकि एसिड ज़्यादा हो गया हमारी बॉडी में। वही लिखा है H C L, it kills the bacteria in the stomach that enters along with food and makes the media, sorry, makes the medium in the stomach acidic, जो कि हमारे जो स्टोमक का मीडियम है उसको क्या बना देता है, एसिडिक बना देता है। अब और क्या सिक्रीट करता है इनर जो लाइनिंग है स्टोमक की, करती है digestive juices. It helps in breaking down the proteins into simpler substance, pepsin enzyme breaks the enzyme. अब क्या होता है, अगर हमने कोई फूड इनटेक किया है जिसमें प्रोटीन था, जिसमें किसकी कंसंट्रेशन थी, प्रोटीन की कंसंट्रेशन थी। अब क्या होता है, जो डाइजेस्टिव जूस सिक्रीट करता है स्टोमक, वो क्या करेगा, इस प्रोटीन को पेप्टोन्स में कन्वर्ट कर देगा। किस में कन्वर्ट कर देगा, पेप्टोन्स में। पेप्टोन्स क्या है, किसकी प्रेजेंस में कर रहा है, पेप्सिन एंजाइम, जो क्या करेगा? आपसे पूछा जाए कि पेप्सिन एंजाइम क्या कन्वर्ट करता है, that converts the protein into peptones, क्योंकि जो ये क्या करते हैं, एक स्म-, सी-, मतलब प्रोटीन को एक सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, इसके ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि डाइजेस्टिव जूस जो सिक्रीट होता है स्टोमक में, वो क्या कन-, उसका क्या काम है, तो उसका काम है प्रोटीन को कन्वर्ट करना पेप्टोन्स में। ठीक है, नेक्स्ट जो पार्ट है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का, तो वो क्या है, स्मॉल इन सॉरी वो पार्ट है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन। अब हम देखेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन, ये जो बीच वाला पार्ट है, देखो कितना कॉइल्ड है, तो ये थोड़ा बड़ा पार्ट आता है इसमें, इसकी लेंथ जो है स्मॉल इंटेस्टाइन की ज़्यादा होती है। Highly coiled longest part of alimentary canal. The bile juice secreted from the liver, the pancreatic juice from the pancreas and digestive juice from the intestinal wall complete the digestion of all the components of food in the small intestine. अब देखो मैं आपको बताती हूँ, ये डायग्राम से ही देखते हैं। देखो स्मॉल इंटेस्टाइन का क्या काम होता है कि अगर लीवर ने कोई अपनी सिक्रीशन रिलीज़ की, पेनक्रियास ने कोई सिक्रीशन अपनी रिलीज़ की है, या कोई भी स्टोमक की वजह से डाइजेस्टिव जूस सिक्रीट हुआ है, वो सारा कहाँ एंटर कर जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और जितनी भी फूड की कंपोनेंट है, जितनी भी अब ओवरऑल डाइजेशन है, वो कहाँ आकर की जाएगी, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, याद रखना ये हाईली कॉइल्ड होती है। डाइजेस्टिव सिस्टम का जो हाईली कॉइल्ड पार्ट है तो वो कौन सा है, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, और इसको एलिमेंट्री कैनाल का लॉन्गेस्ट पार्ट भी कहते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए which is the longest part of the alimentary canal, तो that is small intestine. Next, large intestine. Wider and shorter than small intestine, water and some salts are absorbed from the undigested food in large intestine. अब क्या होता है, सारी डाइजेशन जो है वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही हो जाती है। अब कुछ जो, अ, मतलब डाइजेशन है जैसे वाटर की और कुछ साल्ट्स की, वो कौन, जैसे अनडाइजेस्टेड फूड, जो फूड स्मॉल इंटेस्टाइन से तो पास हो गया डाइजेस्ट होके, बट उस जो अनडाइजेस्टेड फूड है, जो फूड जो खा चीज़ डाइजेस्ट नहीं हुई है, उसमें से वाटर और साल्ट्स जो हैं उनको क्या करता है, एब्जॉर्प्शन उनकी कहाँ होगी, हमारी लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट में। और जो अनडाइजेस्टेड फूड है ये हमारी बॉडी से एक्सपेल्ड आउट हो जाता है through faeces, as a faeces through anus. किस पार्ट से, एनस पार्ट से।
ये जो हमने कवर किया, ये सारा जो कवर करने का था, ये टॉपिक था क्या, डाइजेस्टिव सिस्टम। हमने स्टार्ट किया था माउथ से, फिर हमने ईसोफेगस को कवर किया, हमने एपिग्लॉटिस का भी कंसेप्ट कवर किया, स्टोमक देखा, स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन से ये लार्ज इंटेस्टाइन में एंटर हुआ और ये then anus में। अब मैं आपको एक बात बता दूँ कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो सिक्रीशंस आ रही हैं थी, किस किस की मैंने आपको बताई, लीवर की, पेनक्रियास की और सॉरी पेनक्रियास की थी और डाइजेस्टिव जूसेस। अब क्या है, जो लीवर है ये सिक्रीट करता है किसको, लीवर जो है ये सिक्रीट करता है बाइल। क्या सिक्रीट करता है? बाइल। जैसे ही लीवर बाइल को सिक्रीट करेगा तो ये स्टोर कहाँ होता है, गाल ब्लैडर के अंदर। और ये जो बाइल है ना, ये हेल्प करता है किसकी डाइजेशन में, फैट्स की डाइजेशन में। जो भी हमने खाना लिया है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके डाइजेस्ट होगा, उसमें जितना भी फैट है वो किसकी हेल्प से डाइजेस्ट होता है, वो बाइल जूस की हेल्प से होता है डाइजेस्ट, जो सिक्रीट होता है बाई लीवर ग्लैंड से, और स्टोर कहाँ किया जाता है, गाल ब्लैडर में। उसके बाद जो भी पेनक्रियाटिक जूसेस थे, जो भी मैंने आपको बोला पेनक्रियास जो है इसने सिक्रीट किया पेनक्रियाटिक जूस। अब पेनक्रियाटिक जूस जो स्मॉल इंटेस्टाइन में जैसे ही पहुंचेगा तो वो एक्ट किसके ऊपर करेगा, कार्बोहाइड्रेट्स पे, फैट्स पे, और जो भी बची हुई प्रोटीन से उन पे भी ये जाके क्या करेगा, एक्ट करेगा, ताकि ये चीज़ें क्या हो जाएं, डाइजेस्ट हो जाएं। कौन एक्ट करेगा, पेनक्रियाटिक जूस, ठीक है। और हमेशा याद रखना, जब भी स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन की डाइजेशन, मैंने आपको बताया कि जो आ, हमारा पेनक्रियास जो है वो पेनक्रियाटिक जूस सिक्रीट करेगा तो वो हेल्प करता है प्रोटीन के डाइजेशन में। उस टाइम पे जो प्रोटीन है वो प्रोटीन जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, अमाइनो एसिड में। याद रखना कि स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन जो है वो अमाइनो एसिड में कन्वर्ट होता है और स्टोमक में जो प्रोटीन है वो पेप्टोन्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है विद the help of क्या, digestive juice that is secreted by stomach. अब आप याद रखना कि जो लीवर है इसको लार्जेस्ट ग्लैंड भी माना जाता है। जो लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी बॉडी में वो कौन सा है, लीवर, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है ये हमारा steps in the process of digestion. क्या क्या स्टेप्स हैं, मतलब कैसे कैसे डाइजेशन होती है। अब जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया, सबसे पहले तो हम खा रहे हैं, स्टार्ट खाने से हो रहा है। तो ये जो स्टेप है इसको कहा जाता है इंजेशन। क्या कहा जाता है, इंजेशन। इंजेशन का मतलब होता है इनटेक ऑफ फूड, कि जो आप खा रहे हो। फिर आता है digestion. The process by which food containing large insoluble molecules is broken down into smaller water soluble molecules is called digestion.
जब हम बड़ा सा बहुत ज़्यादा फूड जो है लार्ज क्वांटिटी में हमने ईट किया, उसको अगर हमने लार्जर फॉर्म से स्मॉलर फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? डाइजेशन। थर्ड आता है हमारा स्टेप दैट इज़ एब्जॉर्प्शन, कि जो फूड है, जो डाइजेस्ट फूड है वो किसमें ब्लड स्ट्रीम में क्या हो जाए, पास हो जाए, उसको हम कहेंगे एब्जॉर्प्शन। नेक्स्ट जो स्टेप आता है डैट इज़ एसिमिलेशन। क्या बोलते हैं इसको? एसिमिलेशन। एसिमिलेशन क्या होता है कि जो एब्जॉर्ब फूड है जो हमारी बॉडी सेल ने लिया, उसको वो यूज़ करें किसके लिए? एनर्जी, ग्रोथ एंड रिपेयर के लिए। तो इसी प्रोसेस को कहा जाता है एसिमिलेशन। नेक्स्ट आता है इजेशन। इजेशन का मतलब होता है रिमूव कर देना, जो भी अनडाइजेस्टेड फूड है उसको अपनी बॉडी से रिमूव कर देना, that process is known as egestion. ये कुछ स्टेप्स थे जिसमें हमने पांच स्टेप्स जो हैं कवर किए, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पांचों के पांचों स्टेप्स आपसे पूछे जा सकते हैं कि न्यूट्रिशन जो है एनिमल्स में वो कितने स्टेप्स में होती है, तो वो पांच स्टेप्स में होती है। अब मैंने एक इसमें टॉपिक ऐड किया है digestion in grass eating animals, कि ग्रास ईटिंग एनिमल्स में डाइजेशन का क्या प्रोसेस रहता है। मैं आपको बता दूं कि जितने भी ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, जितने भी एनिमल्स जो ग्रेज करते हैं, जैसे काउज हो गए, बफेलोज हो गए, डियर्स हो गए, जितने भी मतलब ग्रेजिंग एनिमल्स हैं उनको हम कहते हैं र्यूमिनेंट्स। क्या कहा जाता है उनको? र्यूमिनेंट्स। आपसे पूछा जा सकता है र्यूमिनेंट्स कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जित all the grazing animals that are known as ruminants. अब ये क्या करते हैं, आपको पता है जब हम कभी किसी गाय को घास डालते हैं तो वो एकदम से सारा खा लेती हैं। क्या वो एकदम से खा रही हैं तो क्या वो उनकी डाइजेशन हो रही है? एकदम से वो डाइजेस्ट भी कर रही हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। वो क्विकली तो डाइजेस्ट इंजेस्ट कर लेती हैं फूड को, पर वो अपने स्टोमक के पार्ट में, ये इनका स्टोमक है, इस पार्ट में ये क्या करके रखती हैं, स्टोर करके रखती हैं, और उसी पार्ट को क्या कहा जाता है, र्यूमन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? र्यूमन। और ये जब र्यूमन में पहुंचता है इनका खाना, ये थोड़ा अनडाइजेस्टेड फॉर्म में होता है, मतलब कि पार्शली डाइजेस्ट हुआ होता है, कम्प्लीटली डाइजेस्ट नहीं हुआ होता, तो उसको कहा जाता है कड। क्या कहा जाता है? कड। अब क्या होता है कि जैसे ही गाय जो है, कोई भी मतलब ग्रेजिंग एनिमल है, जब वो बैठेगा, आप देखते हो कभी वो हमने उसको चारा डाला होता है, वो उसने अच्छे से दो सेकेंड नहीं लगा के खा लिया होता है, पर दस पंद्रह मिनट बाद हम उसको देखते हैं, हम वो कुछ खा रही होती है, वो अपने मुंह में कुछ ना कुछ च्यू कर रही होती है। इसका क्या मतलब है कि हमने उसको वापस से खाना डाला? नहीं, हमने उसको कोई भी घास नहीं डाला। वो जो पार्शली डाइजेस्टेड फूड था वो वापस से अपने मुंह में लेके आती है और उसको च्यू करती रहती है, और इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? र्यूमिनेशन। क्या कहा जाता है? र्यूमिनेशन। कि जब वो जो पार्शली डाइजेस्टेड फूड था वो, या फिर जिसको हम कड कहते हैं, वो वापस उनके माउथ में रिटर्न होता है इन स्मॉल लम्प्स, और वो एनिमल्स क्या करते हैं, चू करते हैं, और इसी प्रोसेस को कहा जाता है र्यूमिनेशन। क्योंकि अब देखो, हम लोग घास नहीं खा सकते, हम ग्रेज नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर वो बैक्टीरियाज नहीं हैं जो सेलुलोज को डाइजेस्ट करें। मान लो हम क्या, हम कोई भी वुड है, क्या हम वो ईट कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि हम, हम डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे वो, क्योंकि हमारी बॉडी में तो वो सेलुलोज ही नहीं है, सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए कोई चीज़ ही नहीं बनी है। तो इससे क्या होता है, अब गाय को आप घास खाती है, उसमें कितनी सी स्टिक्स होती हैं वो भी खा जाती हैं, क्योंकि उनकी बॉडी में सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए क्या है, एक बैक्टीरिया पाया जाता है, और वो बैक्टीरिया इनके र्यूमन में ही पाया जाता है। र्यूमन जो है वो क्या है, ये स्टो-, स्टोमक का एक पार्ट है, उसको र्यूमन कहते हैं। समझ आ गया ये आपको? इसको रीड कर लेते हैं। The grazing animals like cows, buffaloes, deer are called ruminants. They quickly ingest, swallow their food and store it in the part of stomach called as rumen. The food gets partially digested and is called cud. Later, cud returns to the mouth and in small lumps and animals chew it. This process is called rumination. A bacteria is present in rumen which help in digestion of cellulose. अब क्या होता है कि कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं, वो अब, अब जैसे इसकी बात कर रहे थे हम, ये काउज बफेलोज की बात कर रहे थे, तो इनके र्यूमन पार्ट में ही सेलुलोज क्या हो रहा था, डाइजेस्ट हो रहा था। बट कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो उनका जो सेलुलोज है वो र्यूमन में डाइजेस्ट नहीं होता, वो सिक्कम में डाइजेस्ट होता है। सिक्कम पार्ट जो है उसमें डाइजेशन होती है। वो एनिमल्स हो गए horses, rabbits, से digest cellulose of food in caecum. ये फूड को डाइजेस्ट का कौन से पार्ट में जाके करते हैं, सिक्कम पार्ट में करते हैं। समझ आ गया आपको ये सब कि digestion in grass eating animals ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कड क्या होता है, र्यूमन क्या है, र्यूमिनेंट्स क्या होते हैं, र्यूमिनेशन का प्रोसेस क्या होता है, सिक्कम के, अ, सिक्कम में किसकी डाइजेशन होती है। जैसे पूछ सकते हैं कि हॉर्सेस जो हैं वो सेलुलोज को डाइजेस्ट किस पार्ट में करते हैं, तो वो सिक्कम पार्ट में करते हैं। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब इस टॉपिक में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हम ऐसे ही आपके लिए साइंस का कंपोनेंट कंप्लीट कर दें। अगर किसी को कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि हम अपनी वीडियोस, नेक्स्ट जो लेक्चर्स हैं, नेक्स्ट वीडियोस जो आनी हैं, उनको हम थोड़ा सा अच्छे से वे में बता पाएँ, ताकि जो भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो या आपको वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम फेस हो रही है तो प्लीज़ शेयर किया जाए अपने views on comment box. Thanks for watching.